तो भाई यहाँ हमें x की ताकत दो माइनस उनचालीस वाई की ताकत दो को फैक्टर करना है। और यहाँ जो मज़े की बात है ना, वो ये है कि x स्क्वायर एक परफेक्ट स्क्वायर है जिसका स्क्वायर रूट बराबर होगा x के, और ये जो उनचालीस वाई स्क्वायर है ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर है जिसका स्क्वायर रूट बराबर होगा सात वाई के। तो भाई ये एक ख़ास पैटर्न पे बैठ रहा है। अगर आपको याद हो तो जब हम a जमा b को ज़रब देते थे a माइनस बी से, और अभी ना हम कोई मखसूस कदर या वेरिएबल या एक्सप्रेशन नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ, हम इसको बिल्कुल एक आम शक्ल में लिख रहे हैं और फिर कोई भी कदर या वेरिएबल या एक्सप्रेशन जो इस पे बैठ रहा होगा उसके लिए हम ये पैटर्न इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर, तो जब हम इसको खोलेंगे तो a ज़रब a बराबर हो जाएगा a स्क्वायर के, a ज़रब मनफी b बराबर हो जाएगा मनफी ए बी के, फिर मस्बत b ज़रब a बराबर हो जाएगा पॉजिटिव यानी मस्बत ए बी के, और मस्बत b ज़रब मनफी b बराबर हो जाएगा मनफी बी स्क्वायर के। तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे और पीछे रह जाएगा सिर्फ a की ताकत दो माइनस बी की ताकत दो। और अब अगर आप गौर करें तो यही पैटर्न हमें यहाँ भी दिख रहा है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ ए स्क्वायर जो है वो बराबर है एक्स स्क्वायर के और बी स्क्वायर बराबर है उनचालीस वाई स्क्वायर के। तो भाई फिर इस हिसाब से ए बराबर होना चाहिए एक्स के और बी बराबर होना चाहिए सात वाई के। और अब बिल्कुल जैसे ये बराबर था इसके, तो ये पूरी चीज़ बराबर हो सकती है या इसको हम फैक्टर कर सकते हैं x जमा सात वाई ज़रब x माइनस सात वाई की शक्ल में। तो भाई यहाँ हमने कोई ख़ास चीज़ नहीं की, हमने बस इस पैटर्न का सहारा लेकर इस Polynomial को फैक्टर कर लिया है। लेकिन भाई आप चाहें तो इसको हल करके ज़रूर परख भी सकते हैं कि ये इसके बराबर आ भी रहा है या नहीं।